नमस्कार दोस्तों, हमारे हाथों की अलग अलग रेखाएँ जीवन से जुड़े विभिन्न पहलुओं के बारे में बताती है। ऐसी ही एक रेखा है vivah rekha. आज हम उसके बारे में आपको बताएँगे। यदि बुध क्षेत्र में यानी छोटी उंगली के नीचे जो इलाका है वो बुध का इलाका है। यदि बुध के इलाके में एक साथ दो तीन रेखाएँ चल रही होती है तो व्यक्ति अपने जीवन में प्रेम चक्कर में फंसता है। शुक्र पर्वत पर टेढ़ी रेखाओं की संख्या यदि ज़्यादा है तो ऐसे व्यक्ति जीवन में एक स्त्री या पुरुष का विशेष प्रभाव रहता है। यदि प्रारंभ में vivah rekha एक, लेकिन बाद में दो, यानी कि शाखाओं में विभक्त हो जाती है तो व्यक्ति के एक साथ कई कई रिलेशनशिप होते हैं। किसी व्यक्ति के vivah rekha में आकर या vivah rekha के स्थल पर आकर कोई अन्य रेखा मिल रही हो तो प्रेमिका के कारण उसका गृहस्थ जीवन तबाह होने की संभावना रहती है। यदि vivah rekha आरंभ में पतली और बाद में गहरी होने का मतलब है कि उस स्त्री या पुरुष के प्रति आकर्षण एवं लगाव आरंभ में कम था, लेकिन बाद में अधिक धीरे धीरे प्रगाढ़ होने लगा है। किसी की हथेली में vivah rekha एवं कनिष्ठा उंगली के मध्य से जितनी छोटी एवं स्पष्ट रेखाएँ होंगी, उस स्त्री या पुरुष के विवाह के बाद अथवा पहले उतने ही प्रेम संबंध होने की संभावना बनती है। vivah rekha आपके सुखी वैवाहिक जीवन के बारे में भी बताता है। आपकी vivah rekha स्पष्ट और लालिमा लिए हुए है तो आपका वैवाहिक जीवन बहुत ही सुखमय होगा। बृहस्पति के पर्वत यानी तर्जनी उंगली के नीचे यदि क्रॉस का निशान है तो यह शुभ vivah rekha का संकेत। लाइफ लाइन के पास हो तो शीघ्र विवाह होने की चांस।